जी नमस्कार मित्रों, ये अमेरिकन सरकार ने बोला है कि अब से Bitcoin के Exchange Traded Fund को मंजूरी देंगे और आरबीआई का कहना है कि तुमको कुएं में गिरना है तो गिरो, लेकिन हम तुम्हारे पीछे कुएं में नहीं गिरेंगे, we will not do this. तो इसको समझते हैं। देखिए, Bitcoin वो डिजिटल पेमेंट, डिजिटल इकोनॉमी का मुद्दा है और सामने शेयर मार्केट या फाइनेंशियल मार्केट वो एक अलग मुद्दा है। ये जो Bitcoin Exchange Traded Fund है ये इन दोनों के बीच का मुद्दा है, उसे हम समझ रहे हैं। क्योंकि मैंने आपको आगे भी बताया था कि कैसे पिछले तीन सालों से UPSC को एक खुजली मची है कि शेयर बाजार के बारे में थोड़ा एडवांस लेवल का, कॉम्प्लेक्स लेवल का पूछना है, इसलिए हम इसको आराम से पढ़ेंगे। कुल मिलाकर पांच चीज़ें समझनी है। सबसे पहले Bitcoin के बेसिक्स, Bitcoin को ख़राब क्यों माना जाता है, Bitcoin Exchange Traded Fund क्या है और अमेरिका ने उसको क्यों मंजूरी दी है, उसके क्या फ़ायदे हैं और आरबीआई को इससे क्यों नाराज़गी है कि हमको ये कुएं में नहीं पड़ना है। सबसे पहले Bitcoin क्या है। हालांकि आप में से जो लोग लंबे टाइम से मुझे देख रहे हैं उनको पता होगा Bitcoin क्या है, पर लेकिन जो लोग नए जुड़ रहे हैं इस चैनल के साथ तो एक बार फिर से देख लेते हैं। एक एनोनिमस यूज़र था, प्रोग्रामर था, सतोशी नाकामोटो। उसने Bitcoin नाम की एक डिजिटल वर्चुअल करेंसी बनाई है। इसको किसी सरकार ने, आरबीआई ने, सेंट्रल बैंक ने नहीं बनाया है। ये जो Bitcoin है इसे हासिल करने के तीन तरीके हैं। पहला, आप अपने कंप्यूटर में इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो और उससे डिजिटल माइनिंग करो तो धीरे धीरे एक एक Bitcoin निकल के आता है, लेकिन उसके लिए आपको बहुत पावरफुल कंप्यूटर चाहिए। दूसरा तरीका है कि मान लीजिए मैं अपनी कोचिंग सर्विस किसी को बेचूं जिसके पास Bitcoin है और उससे कहूँ कि रुपया नहीं, तुम मुझे Bitcoin दे देना। तो इस तरह से सेलिंग गुड्स एंड सर्विसेज द्वारा भी आप Bitcoin कमा सकते हैं। Bitcoin हासिल करने का तीसरा तरीका है कि मान लीजिए आपके पास डॉलर है, रूपी करेंसी है, तो आप सामने वाले को बोलो तुम मुझे Bitcoin दे दो, मैं तुमको पैसा देता हूँ। फॉर एग्जांपल आजकल कुछ भाव चला है कि फोर्टी थाउजेंड डॉलर के सामने एक Bitcoin आएगा। तो हमने समझा Bitcoin का बेसिक। अब इसको ख़राब क्यों माना जाता है? क्योंकि इसमें अगर आप पैसा जो लगाते हैं, जो ट्रांजैक्शन होता है उसको ट्रेस करना, उस पर टैक्स लगाना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए सरकार को मज़ा नहीं आता। दूसरा, इसकी मदद से मनी लॉन्ड्रिंग मतलब ब्लैक मनी को वाइट करना, टेरर फाइनेंस पाकिस्तान से इंडिया, ये सब आतंकी प्रवृत्तियों के लिए पैसा भिजवाना, नार्को ट्रेड वगैरह में रूपी डॉलर से करते तो पकड़ा जाता है, इसमें थोड़ा ट्रेस करना मुश्किल होता है। इसके लिए चौबीस घंटे आपको कंप्यूटर चालू रखना पड़े, इलेक्ट्रिसिटी की बर्बादी है, कंप्यूटर का सारा इलेक्ट्रिक वेस्ट जमा होता है, so therefore it is considered bad. उसमें भी Bitcoin अगर आप सीधा खरीदने जाएंगे उसमें कुछ तकलीफ है, इसके कारण ये ईटीएफ अलाउ किया। देखिए, अगर आप Bitcoin सीधा खरीदते हैं ऑनलाइन तो वो आपके एक खास डिजिटल वॉलेट में जाता है, लेकिन अगर आप उसका पासवर्ड भूल जाएं तो फिर उसको रिट्रीव करना काफ़ी मुश्किल होता है। ये एक समाचार पढ़ो दो हज़ार इक्कीस के कि अठारह हज़ार करोड़ रुपए के Bitcoin थे एक आदमी के पास, लेकिन उसका पासवर्ड ही उसको नहीं मिला और अब उसको रिट्रीव नहीं कर सकता। So this is one danger directly purchase of when you directly purchase the bitcoins.
दूसरा, यहाँ पर Bitcoin बाइंग सेलिंग के लिए बहुत सारे क्रिप्टो एक्सचेंज चलते हैं। जैसे शेयर बाजार में शेयर खरीद सकते हैं, क्रिप्टो एक्सचेंज पे ऐसी सब डिजिटल cryptocurrency खरीद सकते हैं। लेकिन उसके भी जो चलाने वाले ऑपरेटर्स होते हैं वो सब अनरेगुलेटेड हैं, धांधली करते हैं, पैसा लेके भाग जाते हैं, जैसा एक एफ टी एक्स नाम के क्रिप्टो एक्सचेंज में हुआ था। तो ये भी एक डेंजर है अगर आप सीधा Bitcoin खरीदते हैं। तो ये सब देखते हुए अमेरिका में ये सोचा गया कि क्यों ना तो हम इसको थोड़ा शेयर बाजार टाइप का रेगुलराइज या फॉर्मलाइज या लीगलाइज करके अडॉप्ट करते हैं। देखिए, भारत में जैसे शेयर मार्केट को रेगुलेट करने के लिए सेबी नाम की संस्था है, उसी तरह से अमेरिका में भी एक संस्था है S E C, securities and exchange commission. तो ये लोग क्या बोल रहे हैं कि अच्छा, डायरेक्टली Bitcoin खरीदोगे तो उसमें जोखिम है, तो हम एक नया इंस्ट्रूमेंट अलाउ करते हैं जिसका नाम होगा Exchange Traded Fund. अब समझते हैं काम कैसे करेगा। मान लीजिए किसी के पास Bitcoin है और वो तैयार है कि मैं एक Bitcoin चालीस हज़ार डॉलर में बेचूंगा। तो ये Franklin Templeton investment, big rock वगैरह जो अमेरिका की नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियां हैं जो म्यूचुअल फंड टाइप का काम करती हूँ, वो सब उसको खरीदेंगे Bitcoin को, और फिर वो ऐसा Bitcoin खरीद के अपनी तिजोरी में, मतलब डिजिटल वॉलेट में स्टोर करेंगे। तो ये कंपनियां Bitcoin खरीदेंगी और फिर उसके अनुपात में वो बाजार में नए ETF नाम के यूनिट जारी करेगी। मतलब समझो इसने एक Bitcoin खरीदा है जिसकी वैल्यू है चालीस हज़ार डॉलर, बराबर। तो वो क्या करेगा कि एक नया यूनिट या इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट निकालेगा, Exchange Traded Fund, कि चार हज़ार ऐसे मैं यूनिट निकालता हूँ और हर एक यूनिट की वैल्यू होगी दस डॉलर। और फिर ऐसे वो दस दस डॉलर के ये नए इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट या कागज़ के टुकड़े, जिसको हम बोले Exchange Traded Fund, वो बेच देगा, इन्वेस्टर इसमें पैसा लगा सकता है। आपके अपन इसमें फ्रैंकलिन टेम्पल्टन इन्वेस्टमेंट को क्या फ़ायदा हुआ? तो भाई वो ये पूरी प्रोसेस में थोड़ी फीस चार्ज करेगा, वो उसकी कमाई है। इसके बाद आपको क्या फ़ायदा, अगर आपने इसमें इन्वेस्ट किया पैसा तो क्या फ़ायदा? भविष्य में मान लीजिए Bitcoin का भाव बढ़ जाए कि वो फोर्टी थाउजेंड डॉलर से बढ़ के फिफ्टी थाउजेंड डॉलर हो जाए, यानी कि ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ोतरी, तो ये जो Exchange Traded Fund इंस्ट्रूमेंट है जो दस डॉलर का है, उसमें भी ये फ्रैंकलिन टेम्पल्टन बोलेगा कि अच्छा वो ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ा तो आज से इसकी भी वैल्यू अब ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा मानी जाएगी। तो ये अगर दस डॉलर का था तो अब से इसको मानेंगे कि ये बारह डॉलर और पचास सेंट का है। तो आप इन्वेस्टर के रूप में आपने पैसा लगाया था वो बढ़ गया। जैसे कोई शेयर खरीदते हैं, शेयर का भाव बढ़ता है, ये Bitcoin ETF खरीदो उसका भाव बढ़ जाए, so that will help the investor. अब प्रश्न तो अपन इसको Exchange Traded Fund क्यों बोल रहे हो, Bitcoin Exchange Traded Fund? उसका कारण ये कि समझो आपने फ्रैंकलिन टेम्पल्टन से ये पहली बार खरीदा और उसने पहली बार जारी किया, तो उसको हम कहते हैं प्राइमरी मार्केट, बराबर। तो आपने लिया, उसके बाद आपके पास है ये दस डॉलर का, फिर भाव बढ़ गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो फिर आप किसी और को रीसेल भी कर सकते हैं। कहाँ रीसेल कर सकते हैं? तो ये नास्डेक, एन वाई एस सी वगैरह स्टॉक एक्सचेंज में इसका लिस्टिंग करवाएंगे, ऐसा उनकी सरकार और अधिकारी बोल रहे हैं।
तो जिसने और खरीदा, मान लीजिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव में, बाद में भाव बढ़ता है थर्टीन, वो किसी और को बेचता है, ये सब चलता रहे। ये जो बार बार रीसेलिंग होता है उस चीज़ को हम कहते हैं secondary market. Primary market secondary market में क्या अंतर है हम पहले भी पिछले वीडियो में देख चुके हैं। हाँ, तो इसलिए क्योंकि ये स्टॉक एक्सचेंज पे इस प्रकार का उसका ट्रेडिंग हो सकता है Nasdaq, New York stock exchange पे, इसलिए इसको बोला गया कि this is exchange traded fund, that's why it is called ETF, exchange traded fund. Alright, तो Bitcoin के बेसिक देखे, खराब क्यों है समझा, bitcoin exchange traded fund America में क्यों अलाउ किया वो समझा। अब आगे का मुद्दा है कि इसके क्या फ़ायदे हैं, मतलब व्हाट वाज द रैशनल है, कुछ तो हमने समझा, अभी कुछ और बहुत सारे मुद्दे देखने हैं। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि 21 जनवरी रविवार को आप अपने कैलेंडर में मार्क कर दो, सुबह 11 बजे और शाम को 5 बजे टेस्ट होगी, जिससे आपको UPSC की अपनी तैयारी का लेवल पता चले। और उसमें अच्छे स्कोर लाने पे laptop, smartphone, Amazon gift voucher, scholarship ये सब भी है। स्कोर खराब है तो भी चिंता नहीं करनी, क्योंकि लकी ड्रॉ से कुछ 500 लोगों को इनाम मिलेगा, मेंटरशिप मिलेगी, टेस्ट सीरीज वगैरह की एक्सेस भी है। Link is in the description, code is mrunal.org for free test. इसके अलावा अगर आप UPSC की तैयारी करें 2024, 25 और 26 के लिए, तो उसके अपने कोर्स अलग-अलग शुरू हो रहे हैं। Live classes by top educators, notes, power point, C SAT as per the latest trend, mentorship से लेके बहुत कुछ। और इसमें भी ये 26 जनवरी का रिपब्लिक ऑफर के चलते ये पूरे आने वाले कुछ दिनों तक 50% off and 6 month extra free and prices are starting from 25,000 rupees something using the code mrunal.org। दूसरा, Unacademy के अंदर ऑप्शनल सब्जेक्ट की भी पूरी तैयारी करवाई जाती है और उसके अंदर शायद बाकी सब इंस्टीट्यूट से सबसे ज़्यादा number of optional subject offer किए जाते हैं। तो चाहे आप कन्नड़ है, मैथिली लिटरेचर या कुछ भी, you can benefit from this. खैर मैं वापस आता हूँ, हम समझ रहे थे कि bitcoin exchange traded fund allow किया, इससे क्या फ़ायदा होगा। देखिए, अगर आप डायरेक्टली Bitcoin परचेज करें किसी से तो वो तो सब एनोनिमस है, उसको ट्रेस करना मुश्किल है, तो कर चोरी आसान होती है, टैक्स इवेजन आसान हो जाता है, भले आपको प्रॉफिट हो रहा है, सरकार टैक्स नहीं ले पाएगी। लेकिन यहाँ पर हम Exchange Traded Fund द्वारा जब इनडायरेक्ट परचेज करते हैं तो इसका मतलब जिसने फ्रैंकलिन टेम्पल्टन से ये खरीदा, तो अमेरिका में भी जैसे इंडिया में शेयर मार्केट में सारा शेयर कहाँ है, आपका ईमेल, ईमेल इनबॉक्स में है, तो सारे शेयर्स कहाँ पर है, डीमैट अकाउंट में है। और ये जो डीमैट अकाउंट होते हैं वो पान कार्ड नंबर से लिंक होते हैं, जिस पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की नज़र होती है। तो शेयर बाजार में आप प्रॉफिट कमाते हैं तो उस पर टैक्स से आप बच नहीं सकते। सिमिलरली अमेरिका में भी ऐसा जो पूरा सिस्टम होगा, उनके डीमैट अकाउंट जहाँ पर शेयर्स की डिलीवरी होती है उसके ऊपर पान कार्ड से लिंक है या जो भी। So it will become easy for the authorities to trace and tax the investors. ये एक फ़ायदा है। दूसरा, इससे प्राइस स्टेबिलिटी आएगी, लिक्विडिटी आएगी, ऐसा भी बोल रहे हैं लोग, वो क्या है?
अब देखो इन्फोसिस के बारे में बार बार कुछ ना कुछ नेगेटिव न्यूज़ आती है। Infosys faces another whistle blower complaint, CEO accused of misdeeds, Infosys shares focus on IT firm loses 1.5 billion का कॉन्ट्रैक्ट चला गया। अब स्वाभाविक है ऐसी नेगेटिव न्यूज़ आएगी तो बाजार में इन्फोसिस के शेयर का भाव गिरेगा, लेकिन गिरते गिरते भी आप देखो ये उसका बॉटम पॉइंट था करीब बारह सौ रुपये पर शेयर, ये इससे गिर नहीं रहा है। और तो अब सोचो कि अगर इन्फोसिस के खिलाफ इतनी नकारात्मक खबरें आती है फिर भी उसका शेयर प्राइस जीरो क्यों नहीं हो जाता? Why it doesn't become zero? क्यों? क्योंकि आप समझो कोई भी कंपनी है उसके अंदर अलग-अलग प्रकार के इन्वेस्टर्स होते हैं। कुछ होते हैं रिटेल इन्वेस्टर मेरे आपके जैसे, तो वो क्या है कि उनको बहुत जल्दी पैनिक हो जाता है, छोटी सी भी नेगेटिव हेडलाइन देखी तुरंत भाग जाएंगे कि अच्छा मैं तो पंद्रह सौ में खरीदा था, ये कंपनी का तो नेगेटिव चल रहा है, इसको मैं चौदह सौ में बेच के भाग जाऊं क्योंकि मुझे तो डर लगता है ये गिर के जीरो हो जाएगा। लेकिन जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जैसे L I C, Tata mutual fund, वो सब लॉन्ग टर्म होराइजन सोच के चलते हैं। वो एक महीने दस दिन का नहीं सोचते वो कि पाँच साल बाद ये कंपनी का क्या ग्रोथ है या पूरे आईटी सेक्टर का क्या स्कोप है। So they will not panic sell, भले कंपनी की नेगेटिव बातें चलती हो। As a result what will happen, एक हद से ज़्यादा आप शेयर बेच ही नहीं पाओगे ना। जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास शेयर्स होंगे मान लीजिए सेवेंटी फाइव परसेंट, तो वो तो बेचेंगे नहीं, तो इसका भाव मतलब बारह सौ से नीचे गिरेगा नहीं, that will become the floor. उसी तरह तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के होने से फ़ायदा क्या होता है, प्राइस वॉलेटिलिटी, भाव में अस्थिरता कम होती है, प्राइस डिस्कवरी में मदद मिलती है कि भाई इन्फोसिस की औकात क्या है, तो बारह सौ रुपये से तो नीचे की तो नहीं है, क्योंकि संस्थागत निवेशक जल्दी भाग नहीं जाते। अब ये जो bitcoin exchange traded fund allow किया तो उसके भी जो वकालत करते हैं उनका कहना है कि देखो Bitcoin में भी अब जो Exchange Traded Fund आए तो कुछ बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी इसमें पैसा लगाएंगे, कि जैसे इंडिया में टाटा म्यूचुअल फंड है, ऐसा उनका जो भी हो, वो क्या करेगा, लोगों से पैसा लेगा, फिर कहेगा मल्टी एसेट म्यूचुअल फंड है, थोड़ा शेयर में लगाऊंगा, थोड़ा बॉन्ड में लगाऊंगा, थोड़ा गोल्ड में लगाऊंगा, थोड़ा ऑयल में और थोड़ा Bitcoin Exchange Traded Fund में। तो उसके चलते ये जो Bitcoin है जिसमें आप देखो भाव में काफ़ी अस्थिरता रहती है, कितना ऊपर जाता है नीचे जाता है, बट देन फ्यूचर में ऐसा होगा कि उसके भाव में थोड़ी स्थिरता होगी, it will reduce the price volatility. दूसरा, सही मूल्य निकल के आएगा कि Bitcoin का आइडियल क्या होना चाहिए। कोरोना में तो ये सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड डॉलर का हो गया, फिर गिर के बीस हज़ार डॉलर का हो गया, तो असल में क्या भाव होना चाहिए? एटलीस्ट फॉर इन्फोसिस हम बोल सकते हैं बारह सौ से नीचे नहीं हो सकता, तो इसका क्या भाव होना चाहिए? ये प्राइस डिस्कवरी में भी, प्राइस डिस्कवरी में भी मदद करेगा। तीसरा, लोग बोलते हैं कि लिक्विडिटी बढ़ेगी। वो ऐसा कि समझो एक Bitcoin का प्राइस अगर सेवेंटी थाउजेंड डॉलर है तो इतना खरीदने का तो किसके पास पैसा होगा, लेकिन अब तो आप समझो दस दस बारह बारह डॉलर में मिल जाएगी यूनिट, तो आसानी से आपने जो खरीदा है आपको किसी और को रीसेल करना है, आसानी से आपको ग्राहक मिल जाएंगे। तो जब भी आप अपनी एसेट को ज़्यादा आसानी से बेच सकते हैं तो हम कहते हैं उसकी लिक्विडिटी बढ़ गई, तो ऐसा भी यहाँ पर हो सकता है।
फिर कुछ लोग तर्क दे रहे हैं कि देखो लिकर, दारूबंदी जो होती है उसमें अल्टीमेटली क्या होगा, कुछ बूटलेगर सप्लाई कंट्रोल करेंगे और उससे भाव वो बढ़ा के रखेंगे। इसी तरह अभी जो Bitcoin को बैन है या उस पर काफ़ी पाबंदियां हैं, तो कुछ बड़े खिलाड़ी हैं, शार्क्स हैं, उनके पास ही Bitcoin की बड़ी सी सप्लाई है, तो वो प्राइस को मैनिपुलेट करते हैं। ऐसा आरोप इकोनॉमिक सर्वे ने भी एक बार लगाया था। दूसरा, जब लिकर बैन होता है, दारूबंदी, तो नकली दारू भी लोग बेचते हैं, स्पूरियस लिकर, जिससे जहरीली शराब पी के लोग मर जाते हैं, अंधे हो जाते हैं। उसी तरह Bitcoin, क्योंकि वो डायरेक्टली परचेज करना मतलब कहाँ उसका क्या अकाउंट है, फ्लिपकार्ट है, अमेजोन है, मुश्किल है। तो आम लोगों को पता नहीं। अब कोई ऐसे ही तुक्के से इधर उधर नेट सर्च करके खरीदने जाएगा, उसके साथ स्कैम हो जाएगा कि वो पैसा तो देता है लेकिन उसको Bitcoin की डिलीवरी नहीं मिले। तो डायरेक्ट बाइंग सेलिंग में ये जो नुकसान है, इसलिए ये जो Bitcoin Exchange Traded Fund के वकील हैं वो क्या बोल रहे हैं कि देखो ये सब जैसे लिकर बैन से प्रॉब्लम थे, ऐसे Bitcoin बैन से प्रॉब्लम थे, तो अब अगर, अब अगर हम लोग Bitcoin exchange traded fund allow करेंगे तो ये सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी। दारूबंदी के खिलाफ जो तर्क है, ऐसे ही ऐसे यहाँ पर तर्क देके कि हाँ उसको अंडू करना है तो हमने इस चीज़ को अलाउ करना चाहिए। खैर, तो ये सब देखते हुए USA ने तो अलाउ कर दिया है, भारत का क्या इस पे रुख है? आरबीआई ने कहा नहीं, ऐसा कुछ अलाउ नहीं करना चाहिए, ये सब ये लोग कुएं में पड़े तो गिरने दो, हमें कुएं में नहीं गिरना है। भारत सरकार का भी मिलता जुलता रुख है, हम Bitcoin को एनकरेज नहीं करते, आपको उसको खरीदे तो मनाही भी नहीं है, लेकिन अगर वो उस पर जो प्रॉफिट कमाएगा उस पर thirty percent capital gains tax लगता है और ऐसा जो भी ट्रांजैक्शन होता है उस पर वन परसेंट टी डी एस लगने की बात होती है। हाँ, तो कुल मिलाकर हेडलाइन क्या है कि USA ने Bitcoin Exchange Traded Fund को परमिट किया है। इस पर आरबीआई गवर्नर ने टिप्पणी की कि तुम्हारे पीछे हम कुएं में नहीं गिरेंगे। RBI will not emulate others, मतलब दूसरों की नकल नहीं करेंगे on regulations. World can not afford another cryptomania. Cryptomania शब्द कहाँ से आया? तो शायद नेदरलैंड या डच या कोई रीजन में एक बार हुआ था तुलिप मेनिया। तुलिप एक फूल होता है, अब अचानक से नया दिख गया लोगों को, बहुत भाव चढ़ने लगा उसका, तो सारे लोग बस तुलिप ही उगाने लगे एंड अल्टीमेटली उसका इतना ओवर सप्लाई हो गया कि उसके प्राइस गिर गए। उसी तरह ये cryptocurrency में भी प्राइस गिर जाएंगे क्योंकि इसके नीचे तो कोई गोल्ड सिल्वर रखा नहीं है और इसमें बहुत सारे स्कैम है, ऐसा सब आरबीआई का मानना है। खैर, तो ये पूरा था topic exchange traded fund of bitcoins. इसके अलावा ऐसे और भी शेयर मार्केट और करंट अफेयर्स के मैंने वीडियो बनाए, क्योंकि आजकल UPSC में पूछने का रिवाज है, पूरी प्लेलिस्ट है, उधर दिया होगा info card, do take benefit of it. बाकी मैंने आपको बताया रविवार को तैयार हो जाइए UCSC स्कॉलरशिप टेस्ट की, जहां पर laptop, smartphone, Amazon voucher, scholarship, mentorship, test series, बहुत सारी चीज़ें आप जीत सकते हैं using the unlock code mrunal.org. 2024, 25 और 26 के लिए अपने अलग अलग कोर्सेज लॉन्च हो रहे हैं, उसमें भी आप जुड़ना चाहें with up to 6 month extra and 50% off using the discount code mrunal.org. Link is in the description. Price is starting from 25,000 something. और इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट भी सबसे ज़्यादा आपको अ, मिलते हैं। कुछ लाइव है, कुछ रिकॉर्डेड है, सब कुछ दिया है लिंक में। Best wishes, let's crack it.